नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा। बात करते हैं मार्केट्स की और देखते हैं कि आने वाले वीक में bank nifty nifty क्या कर सकते हैं। मंडे की स्पेसिफिकली बात करेंगे एंड ओवरऑल थोड़ा सीन देखते हैं कि मार्केट में चल क्या रहा है। तो अगर आप लास्ट वीक देखोगे पूरा का पूरा तो मार्केट ने कुछ भी नहीं किया है। पाँच दिन से एक ही रेंज में हम फंसे हुए हैं। ये तब है जब हम एक बड़ा गैप अप खुल गए थे यहाँ पे और उसके बाद इधर से मार्केट कहीं नहीं जा रही है, सिर्फ एक वॉलेटिलिटी है and volatility is also in a very big range. ऊपर हम 52,500 के आसपास जाते हैं और नीचे 51,700, मतलब ऑलमोस्ट 800, 900, 700 पॉइंट की रेंज में मार्केट डेली अप डाउन कर रही है और यहाँ से कोई डिसाइसिव डिसीजन नहीं ले पा रही है। मगर यहाँ पे संभावना क्या है, चांसेस क्या है, उसको हम डिस्कस करने के लिए थोड़ा सा यहाँ पे टेक्निकल्स को देखते हैं। देखो, पहली बात, मार्केट ने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया से सपोर्ट लिया है, ठीक है। This is a very important support area. यहाँ पे bank nifty का ये सपोर्ट एरिया है और यहीं से bank nifty ने एक सपोर्ट लिया, जिसके बाद हम अच्छा खासा ऊपर चले गए हैं। सेकंड थिंग, हम जहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं this is a very good resistance area. यहाँ पे रेजिस्टेंस है क्योंकि यहीं पे एक सेलिंग प्रेशर आया था, फिर दोबारा यहीं से मार्केट गिरी, फिर दोबारा मार्केट यहीं से गिरी, तो बार बार मार्केट यहाँ से टच करके गिरी है। बट इस बार इंटरेस्टिंग क्या हुआ है कि मार्केट यहाँ से टच करके फिर से नीचे आई है, बट खुद को होल्ड करी, फिर ऊपर गई है, फिर गिरी है, फिर से खुद को होल्ड कर रही है। तो अगर मार्केट यहाँ पे बनी रहती है इसी एरिया में, तो रेजिस्टेंस को हम बार बार नॉक कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं तोड़ने का और नीचे नहीं आ पा रहे हैं, तो यहाँ से चांसेस बन जाते हैं कि इसको क्रॉस करेगा। इसको ये क्रॉस करता है तो यहाँ पे एक छोटा सा तो गैप छूटा हुआ सबसे पहले, और यही आपका सबसे पहला टारगेट बन जाता है जो कि 52,900, 53,000 राउंड लेवल को टेस्ट करेगा। तो यहाँ से करंट प्राइस से ऑलमोस्ट 900 से 1000 पॉइंट का ऊपर एक आ, स्पेस दिखाई देता है मार्केट को जाने के लिए। And then from there we can see इधर मार्केट अगर 53,000 के ऊपर टिक गई और सस्टेन कर गई तो going again towards a new all time high, bank Nifty की बात कर रहा हूँ, अदरवाइज वहाँ से फिर से एक सेलिंग आएगा। तो यहाँ पे फिलहाल शॉर्ट टर्म में क्योंकि हम रेजिस्टेंस के आसपास सस्टेन कर रहे हैं, तो अगर हम 52,000 के ऊपर बने रहते हैं तो चांसेस आर प्रीटी हाई कि मार्केट 53,000 को टेस्ट करेगी, और 53,000 के ऊपर अगर निकलती है तो वहाँ से ऑल टाइम हाई है, या फिर वहाँ से वापस एक फॉल की संभावना बन जाती है। फिर लेकिन यहाँ पे 52,000 अगर मार्केट होल्ड करती है तो एक बार 53,000 की तरफ bank nifty को अगले वीक में हम जाता हुआ देख सकते हैं। पाँच दिन से bank nifty एक ही रेंज में है, तो चांसेस है कि यहाँ पे अगले वीक एक बार हम एक डिसाइसिव अपमूव देखें। तो यहाँ पे ऐसे में इंट्राडे में हम क्या कर सकते हैं मंडे को, उसके लिए इंट्राडे के चार्ट पे चलते हैं। देखो, अगर मंडे को मार्केट की हम आ, बात करें कि लेट से गैप अप खुल जाती है, देखो ये रेजिस्टेंस है 52,200 के आसपास और इसके ऊपर एक सडन शार्प फॉल आया था। अगर मार्केट इसके ऊपर यहाँ पे कहीं पे खुल के निकलती है, गैप अप खुल जाती है और निकल जाती है, तो यहाँ पे होगा क्या कि मार्केट वापस इस एरिया को जहाँ से सेलिंग बार बार आ रही है यहाँ पे, यहाँ पे इसको टेस्ट करेगी और पॉसिबिलिटी है कि इसको क्रॉस भी करेगी, क्योंकि पास में तीन बार और दो बार अभी पाँच से चार, चार पाँच बार मतलब मार्केट इस एरिया को टेस्ट करके गिर चुकी है। तो इसके ऊपर एक नया हाई बनेगा 52,900, 53,000 यहाँ पे इस तरह का, और ये गैप भी फिल हो जाएगा यहाँ पे छोटा हुआ आपको मैंने दिखाया था। तो ये हम प्लान कर सकते हैं। तो बाइंग का प्लान आप इंट्राडे में 52,200 के ऊपर अगर bank nifty सस्टेन करता है तो कर सकते हो। विथ 52,000 आपका एक स्टॉप लॉस बन जाएगा और टारगेट जो आपका 53,000 के आसपास का बन जाएगा। तो this should be your intraday trade plan. यहीं पे आप देखोगे एक बहुत बड़ा गैप छूटा हुआ है bank nifty में। ये जो एक विक लगा था बड़े गैप अप के बाद, उसको bank nifty ने यहाँ पे सपोर्ट की तरह भी एक्ट किया है। यहाँ पे एक बहुत बड़ा गैप छूटा हुआ है। अगर bank nifty इसके नीचे आने, आके ट्रेड करने लगता है तो ये फिर ये गैप फिलिंग के लिए बहुत तेज़ी से जाएगा और सेलिंग प्रेशर बढ़ेगा। तो सेलिंग बहुत फास्ट आ सकती है bank nifty में, लेकिन वो तभी आएगी जब 51,750 के नीचे जाएगा। यही मैसेज मैंने आपको अपने PLATINUM MEMBERS को भी दिया था और बाइंग का ही मैंने व्यू दिलवाया था और अच्छा खासा उसमें एक बाउंस भी मिल गया हमें ढाई तीन सौ पॉइंट का। तो यहाँ पे अगर 750 का लेवल टूटता है तो मैं यहाँ पे एग्रेसिवली सेलिंग करूँगा। एग्रेसिवली सेलिंग में मेरे को यहाँ पे 250 पॉइंट्स ऑनवर्ड्स के टारगेट्स लूँगा। मतलब मैं यहाँ पे पहला टारगेट लूँगा इक्यावन पाँच सौ का, फिर लूँगा इक्यावन हज़ार दो सौ पचास का और फिर 51,000 का भी टारगेट मैं प्लान कर सकता हूँ। तो two fifty, two fifty points के टारगेट यहाँ पे मैं प्लान करके ट्रेड लेना चाहूँगा इक्यावन सात सौ पचास के आसपास अगर bank nifty आ जाता है किसी कारण से। बट, आ, फ़िलहाल यहाँ पे बायस थोड़ा सा सेवेंटी थर्टी टाइप्स लग रहा है पॉजिटिव साइड पे। 70% चांस है कि एक बार को हम ऊपर के लेवल्स वापस खोल दें, क्योंकि रेजिस्टेंस के आसपास मार्केट सस्टेन कर रही है और सेलर्स जो हैं नीचे नहीं ला पा रहे मार्केट को। मार्केट सपोर्ट कहीं ना कहीं फाइंड आउट करे जा रही है लगातार पिछले 5 दिनों से। तो अगर अब ये ऊपर जाता है तो एक बार को यहाँ पे सेलर्स जो हैं गिव अप करेंगे और bank nifty एक अच्छा नया लेवल टेस्ट करेगा, देन वी विल डिसाइड. तो फिलहाल शॉर्ट टर्म में मार्केट थोड़ा सा bank nifty का चार्ट जो हमें देखेंगे तो पॉजिटिव लग रहा है। एक बार इसका वीकली चार्ट भी देख लेते हैं कैसा है। सो वीकली चार्ट पे आपको दिखेगा कि लास्ट वीक एक डोजी कैंडल बना, यानी मार्केट ने कुछ नहीं किया, जहाँ खुला एकदम वहीं बंद हुआ है, एग्जैक्टली वहीं बंद हुआ है जहाँ पे खुला था, एंड ये बड़े गैप अप के बाद हुआ है। सो अगर इस कैंडल का लो ब्रेक करता है मार्केट, यानी वही जो हमने बात किया इक्यावन सात सौ, सात सौ पचास का लेवल, तो, तो हम वापस नीचे आ सकते हैं गैप फिलिंग करने के लिए या फिर फर्दर नीचे। बट, आ, अगर ये सारा रेजिस्टेंस वगैरह क्रॉस होता है तो bank nifty के पास अच्छा स्पेस है यहाँ से ऊपर की तरफ जाने का, and then there are multiple gaps, multiple areas. वापस हम इस हाई के आसपास भी कहीं पे 54,000 के आसपास भी कहीं पे पहुँच सकते हैं, बट, आ, टू अर्ली टू से यहाँ पे हम नियरली अभी 53,000 का टारगेट लेके चलेंगे, जो कि जहाँ पे हम बंद हुए हैं वहाँ से 1000 पॉइंट का ऊपर का है। तो ये bank nifty का चार्ट हो गया। अब nifty को देखते हैं। तो देखिए nifty की बात करोगे तो nifty में आप देखो एक बड़ा अच्छा पिक्चर परफेक्ट पैटर्न बना है, एक अच्छा खासा सेलिंग आया, देन एक हैमर कैंडल बना वीकली चार्ट पे, उसका हाई क्रॉस हुआ, एंड देन अब हम उसके ऊपर ही ट्रेड कर रहे हैं। अगेन आ पॉजिटिव कैंडल, अच्छी पॉजिटिव कैंडल है। तो nifty यहाँ पे या कितना ऊपर जा सकता है अगर हम एस्टीमेट लगाएं तो देखो यहाँ पे ये जो सेलिंग आई थी इसका 50% अगर आप एरिया चेक करोगे एज पर फिबोनाची तो, आ, ये 24,800 के आसपास आता है, 24,840, 850। तो 24,800 से लेके 850 का जो एरिया है ये एक अच्छा टारगेट मुझे यहाँ पे दिखाई देता है nifty के लिए। तो एज पर वीकली चार्ट्स अगर nifty ऊपर जाता भी है तो अभी बहुत पॉजिटिव एकदम से नहीं हो जाएगा, बट चौबीस आठ सौ, आठ सौ पचास तक तो जा ही सकता है। एंड अगर हम डेली चार्ट पे देखेंगे थोड़ा सा तो यहाँ पे आपको चीज़ें और क्लियर हो जाएगी कि देखो again just like bank Nifty, Nifty भी यहाँ पे, आ, एक पॉजिटिव चीज़ ये भी है कि गैप फिल कर चुका है। दूसरी बात यहाँ पे ये एक, एक दिन का सेलिंग अगर आप हटा दो तो ये चार दिन से पाँच दिन से इसी रेंज के अंदर है। So it's a very small range and जब भी मार्केट रेंज में होता है और ब्रेक करता है उसको तो एक बड़ा शार्प मूव देता है। तो अगर मार्केट यहाँ से इसको ब्रेक करती है तो यहाँ से एक अच्छा खासा अप मूव मिल सकता है। सो यहाँ पे twenty four thousand four hundred अगर क्रॉस करता है तो मेरे को यहाँ पे एट हंड्रेड तक का बड़ा अच्छा टारगेट दिखाई देता है। एंड क्योंकि bank nifty में तो अब एक्सपायरी रही नहीं, ज़्यादातर लोग अब nifty में वीकली ट्रेड करते होंगे। तो अगर ये मूवमेंट अगले वीक में आता है नियर एक्सपायरी तो nifty में बड़ा अच्छा ऑप्शन बाइंग अपॉर्चुनिटी हमें दिखाई दे रहा है even better than bank Nifty. तो bank nifty में ऑप्शन सेलिंग के अंदर जिनका इंटरेस्ट है ध्यान दे सकते हो नाउ ऑनवर्ड्स, क्योंकि ऑप्शन महंगे मिलेंगे, मंथली एक्सपायरी है खाली, बट वीकली एक्सपायरी वाले जिनको ऑप्शन बाइंग करना है nifty पे फोकस करो। तो nifty को यू कैन बाय. Nifty चौबीस तीन सौ के आसपास बंद हुआ है, चार सौ के ऊपर निकलने पे एक अच्छा बड़ा टारगेट आठ सौ का ले सकते हो एंड आप इस चार सौ पॉइंट के टारगेट के लिए सौ पॉइंट के आसपास का स्टॉप लॉस ले सकते हो एंड देन उसको ट्रेल कर सकते हो जैसे जैसे मार्केट मूव करती जाए आपके टारगेट की तरफ। तो अगर nifty यहाँ पे इस रेजिस्टेंस एरिया को क्रॉस करता है तो यहाँ से एक अच्छा बड़ा अप मूव twenty four thousand eight hundred eight fifty की तरफ यहाँ तक का मार्केट को मिल सकता है, which is quite possible. From there we will see कि मार्केट ने एक बड़े फॉल के बाद एक पुल बैक दिया, अब मार्केट यहाँ से वापस फर्दर ऊपर जा रही है या फिर यहाँ से नीचे आ रही है, that we will see. But एक अभी भी स्पेस ऊपर की तरफ चार सौ पाँच सौ पॉइंट की nifty में दिखाई दे रही है, तो उसके लिए पहले आपको प्लान करना चाहिए। nifty को आपको नेगेटिवली तब तक नहीं लेना चाहिए जब तक nifty चौबीस हज़ार के ऊपर है। चौबीस हज़ार के ऊपर अगर nifty सस्टेन कर रहा है तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, और चौबीस हज़ार के ऊपर जब तक nifty सस्टेन करेगा इसके आ, मतलब पोटेंशियल है इसके अंदर अच्छा खासा ऊपर जाने का। तो मेरे लिए अभी यहाँ पे अपसाइड टारगेट्स twenty four thousand eight hundred and उसके ऊपर भी अगर निकलते हैं तो यहाँ पे twenty five thousand two fifty का भी एक अच्छा खासा टारगेट निकल के आता है जो मार्केट में टेस्ट हो सकता है। देखो ये वही एरिया जहाँ से ये वाली पूरी सेकंड लेग ऑफ सेलिंग आई है। एक सेलिंग तो पहले आई थी, देन हमने यहाँ पे थोड़ा होल्ड किया था इस एरिया में, एंड देन यहाँ से सेकंड लेग ऑफ सेलिंग आई थी पच्चीस दो सौ के आसपास से। तो जब तक ये पच्चीस दो सौ के ऊपर nifty नहीं निकलेगा हम ये नहीं बोल सकते कि पूरा का पूरा फॉल खत्म हो गया और मार्केट अब वापस नया ऑल टाइम हाई बनाएगी। इसके ऊपर निकलने के बाद ही ऑल टाइम हाई की बातें होगी nifty में, बट ये ज़रूर है कि पच्चीस दो सौ या चौबीस आठ सौ तक nifty जा सकता है। This is a very reasonable target, तो मैं इसके लिए तो ज़रूर प्लान करूँगा इन द कमिंग वीक. तो ये ओवरऑल दोस्तों मेरा व्यू है मार्केट का। बाकी मैं क्या ट्रेड लेता हूँ, क्या मार्केट में सिनेरियो दिखता है मंडे को, डिपेंड करेगा खुलते कहाँ पे है और उसके बाद खुलने के बाद प्राइस सेक्शन कैसा बनता है। And I will try to update that on my platinum group जो मेरे क्लाइंट्स हैं। प्लस uh, इसको आप ज्वाइन करना हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तो डिटेल्स है ही। इसके अलावा आप यहाँ पे seven eight zero one double eight six two zero five पे WhatsApp भी कर सकते हो। एंड सेकेंडली यहाँ पे आपको uh, एक चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो स्टॉक्स बहुत ज़्यादा गिरे हुए हैं, तो स्टॉक स्पेसिफिक आप यहाँ पे अपॉर्चुनिटी देखिए। स्टॉक्स जो आपको लग रहा है कि अच्छे हैं, मैं आपको याद होगा आज से एक पंद्रह दिन पहले भी बोलता था जब मार्केट में पैनिक चल रहा था कि भाई स्टॉक्स को खरीदते जाओ, तो ऑलरेडी इतने से अप मूव में आते होगे तो पाँच पाँच सात सात परसेंट स्टॉक्स, कई सारे अच्छे अच्छे स्टॉक्स दस दस पंद्रह पंद्रह परसेंट भी चढ़ चुके हैं, बट स्टॉक्स अभी भी ऊपर से थर्टी फोर्टी परसेंट डाउन है। अच्छे स्टॉक्स, फंडामेंटली गुड स्टॉक्स आप ले लीजिए। अगर आप पैनिक करते रहेंगे, सोचते रहेंगे, you will not realise and market निकल जाएगा, निकलना होगा। एंड देन होता क्या है कि इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी पैनिक सिनेरियो में ही सबसे बढ़िया मिलता है। So if any panic comes, any selling comes, you can again plan to buy stocks and अच्छे स्टॉक्स अच्छे लेवल्स पे अभी भी काफ़ी सारे हैं, तो उनमें आप अपना फोकस बना सकते हैं। स्टॉक्स कैसे पिक करते हैं सब चीज़ अगर आपको सीखनी है तो I will make a fresh video series on YouTube. मैंने कई सारे कोर्सेज तो थे ही, उसी का मैं प्रीमियम कंटेंट आपके लिए यूट्यूब पे पब्लिश करना शुरू कर दूंगा, बट उसके लिए मुझे कमेंट्स चाहिए। सो अगर ये वीडियो आपने एंड तक देखा, ये लाइन सुनी, तो आप पचास कमेंट्स अगर टोटल मुझे मिलेंगे, ज़्यादा भी नहीं मैं कह रहा, सिर्फ अगर फिफ्टी कमेंट्स मुझे मिलेंगे तो मैं आ, एक वीडियो, पहला video how to pick stocks के ऊपर सीरीज़ नहीं चालू करके नेक्स्ट वीक में ही आप लोगों के लिए पब्लिश करूँगा। Thank you, Hare Krishna.